Presented by Civil Structure Tech Guruji YouTube channel. Please like and subscribe the channel.
Internet has made your life very easy. More than three billion लोग आज internet से जुड़े हुए हैं। internet में काफ़ी कुछ एडवांस काम हुए हैं। थ्री जी से लेकर फाइव जी प्लस वाईफाई, सस्ते मोबाइल एवं कंप्यूटर सभी के लिए अभी आज काम की चीज़ हो गई है internet. तो आप जैसे ही किसी जॉब के लिए या किसी ऑनलाइन ट्रांसफ़र के लिए या शिक्षा प्राप्त करने के लिए आप अपने ब्राउज़र में एड्रेस को डालते हैं, सभी वीडियो और कम्युनिकेशन को डिजिटल रूप में ट्रांसफ़र करके data center से antena की मदद से सैटेलाइट में भेजा जाता है, जो कि हजारों हजारों मील दूर आकाश में है। फिर वहां से डाटा को दोबारा आपके मोबाइल फ़ोन और पीसी पर भेजा जाता है। सैटेलाइट के थ्रू से आपके कंप्यूटर या फ़ोन पे आने में there is certain interruptions regarding picture quality and sometime delay. इसके समाधान के लिए, ताकि आपको अच्छे से अच्छे क्वालिटी मिल सके वीडियो की, प्लस आपकी कम्युनिकेशन की जो बातें करते हैं, इसके लिए आपको बेस्ट क्वालिटी मिले जो बात करने में या वीडियो की क्वालिटी अच्छे मिले, इसके लिए एक कॉम्प्लिकेटेड टेक्नोलॉजी है जो ऑप्टिकल फाइबर्स टेक्नोलॉजी है, जिसके द्वारा data center से आपकी डिवाइस को कनेक्ट करती है और हजारों किलोमीटर से समुद्र के रास्ते माउंटेन इलाके से होते हुए आपके डिवाइस तक पहुंचती है। इस टेक्नोलॉजी का नाम है optical fibre cable technology, जिसके द्वारा आपको अच्छे से अच्छे वीडियो एवं कम्युनिकेशन ऑडियो वीडियो मिलते हैं। इस optical fibre cable को आपके internet रूटर से कनेक्ट किया जाता है। इस पर्पस के लिए USA में कई बड़े-बड़े data center बनाया गया है। आपके द्वारा दर्ज किया हुआ कोई भी audio video calls more specific in data center के पास में सॉलिड स्टेट डिवाइस के रूप में यहाँ इकट्ठा होती है। और यदि किसी को वीडियो की जरूरत हुई या किसी कम्युनिकेशन की जरूरत थी, जो data center को हम रिक्वेस्ट भेजते हैं अपने कंप्यूटर अपने सेल के माध्यम से, और आपको सारी चीज़ें वो प्रोवाइड करता है। इस data center को हम बहुत बड़ा कंप्यूटर कह सकते हैं, जहां आपकी सारी information को वह इकट्ठा करके रखती है। The IP address to each device, mobile हो या कंप्यूटर, इसके लिए बहुत ज़रूरी होती है ipaddress का होना, ताकि आपको internet से कनेक्ट हो सके। Without IP address in the computers और cell phone, you will be unable to connect your devices with the computers and ultimately the server. IP address nothing but आपकी होम एड्रेस होती है। यदि आपकी लेटर पर यदि होम एड्रेस गलत हो जाए तो आपकी चिट्ठी घर तक नहीं पहुंच पाएगी।
Likewise every system has IP address और वो सर्वर को तभी कनेक्ट पर करती है जब इसकी आईपी एड्रेस बिल्कुल सही और मैच करती है उस वेबसाइट से, उस सर्वर से जहां हमें कनेक्ट होना है। इन डेटा को कंट्रोल करने के लिए बड़े बड़े जायंट data center बनाए गए हैं फेसबुक डॉट कॉम या YouTube dot com, Google dot com के लिए। अब आगे देखिए इनकी कैसे आईपी एड्रेस को इकट्ठा करके रखते हैं। मान लिया ये data center है कि वेबसाइट की तरह काम करता है और मिलियंस ऑफ इनके जो आईपी एड्रेस होते हैं उसके अगेंस्ट में एक फेसबुक डॉट कॉम या यूट्यूब डॉट कॉम नाम दे दिया जाता है, क्योंकि सारे आईपी एड्रेस को तो याद करना संभव नहीं है। Let's see step by step. When you type in web address into the browser, maybe Chrome, yahoo.com और एनी काइंड ऑफ ब्राउज़र, आपकी जहाँ भी अनुमति है या आपको ऑनलाइन होटल खोजने हैं, कोई व्यापार देखना है, कोई फाइनेंशियल एड देखनी है, रियल एस्टेट मैटर हो या आपकी जॉब रिलेटेड कोई क्वारीज हो, सब जगह वो आपको लेकर के जाएगा अपने सर्च इंजन के द्वारा। Step number two, web address में जो भी हम टाइप करते हैं इसे यूआरएल कहते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर के रूप में जाने जाते हैं। प्रत्येक वेबसाइट का अपना अनूठा यूआरएल है जो आपके आईएसपी को संकेत देता है कि आपको कहाँ जाना है। अगला स्टेप तीन पर मैंने कदम रखा है। आपकी क्वेरी आपके ISP means internet service provider, internet सेवा प्रदाता को पोस्ट कर रही है, जो बड़े सर्वर से जुड़ती है, जो एक NAP server, network access protection और dns, full form is domain name server, जैसे डेटा को स्टोर करते हैं और भेजते हैं। The DNS domain name is nothing but it is like a your phone book. DNS तब आपके द्वारा ब्राउजर में टाइप किए गए टेक्स्ट आधारित डोमेन नेम को नंबर आधारित आईपी एड्रेस पते में अनुवाद करता है। उदाहरण के लिए यदि आप गूगल डॉट कॉम लिखते हैं तो आपके ब्राउजर में टाइप करते हैं तो यह 64.233.191.255 ये आईपी एड्रेस हो जाता है। इसके बाद स्टेप नंबर फोर की बारी आती है। आपके ब्राउजर टारगेट सर्वर को H T T P S, H T T P S का अर्थ है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, कोई अनुरोध भेजता है कि टीसीपी आईपी एड्रेस का उपयोग करके क्लाइंट को वेबसाइट को एक प्रति भेजे। इसके बाद स्टेप नंबर फाइव की बारी आती है। चरण फाइव में सर्वर तब अनुरोधों को स्वीकार करता है और आपके कंप्यूटर पर 200 ओके संदेश भेजता है। तब सर्वर डेटा पैकेट के रूप में वेबसाइट को फाइल ब्राउजर भेजते हैं।
स्टेप सिक्स में आपके ब्राउज़र द्वारा पैकेट को इकट्ठा करता है, क्योंकि जो भी डाटा फॉर्म होते हैं वह ज़ीरो वन वन ज़ीरो इस टर्म में बहुत सारे पैकेट में आते हैं। आपके ब्राउज़र द्वारा पैकेट को इकट्ठा करता है, तभी आपके वेबसाइट आपको सीखने, खरीद करने, ब्राउज करने और संकलन करने की अनुमति देती है। नेक्स्ट इन स्टेप नंबर सेवन, जैसे ही ब्राउज़र आपको इकट्ठा करने, सीखने की अनुमति देता है, आप अपने वेबसाइट पर, अपने सिस्टम पर फिल्म या एजुकेशनल मैटर, ऑनलाइन वीडियो या तरह तरह की सर्च को आप एंजॉय करते हैं। आपसे मेरा स्पेशल अनुरोध है कि एंजॉय करते समय किसी भी साइट से आप केवल वेरीफाइड साइट को ही ओपन करें, और विशेषकर जब कोई भी ऑनलाइन ट्रांसफ़र पेमेंट करते हैं या मोबाइल से अपनी ऐप डाउनलोड करते हैं तो उसको परमिशन देने के पहले आप ज़रूर एक बार देख ले, अनावश्यक परमिशन कभी नहीं दे, वरना हैकर काम कर रहे हैं, आपके सारे डाटा चुरा सकते हैं। क्योंकि जब भी आप डाउनलोड डाउनलोड करेंगे या गलत साइट पर आप जाएंगे तो उसके साथ में आपके कई सारे परमिशन ले लेंगे वो, तो ये आपके internet सुविधा की जगह सुविधा बन जाएगी। बट यदि आप थोड़ी सी सावधानी से काम ले तो आप बहुत एंजॉय करेंगे, काफ़ी आपकी लाइफ को आसान बना देती है। मुझे उम्मीद है कि वीडियो जरूर आपको अच्छा लगा होगा। internet के बारे में जो बेसिक कॉन्सेप्ट मैं देना चाह रहा था, आप अपने कमेंट्स में ज़रूर बताएंगे। एक लाइक, सब्सक्रिप्शन बटन जरूर दबा दें, यही मेरे लिए एक सपोर्ट है। Till then, good bye, take care.
Hello friend, I am Hari. Welcome to cstechguruji YouTube channel.
Channel द्वारा प्रकाशित सभी इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए कृपया लाइक एंड सब्सक्राइब बटन पर जरूर डैश करें और शेयर करें।